Hello everyone welcome once again in my YouTube channel in AK career academy तो देखिए, अभी हम लोग क्लास टेंथ के इकोनॉमिक्स को पढ़ रहे हैं, जिसमें पिछले क्लास में हम वित्तीय संस्थाएँ जो चौथा चैप्टर था उसको कंप्लीट किए हैं और आज के क्लास में हम पांचवा चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं और ये है रोजगार एवं सेवाएँ, यानी एम्प्लॉयमेंट एंड सर्विसेज इसके बारे में इस चैप्टर में हमें जानना है। तो देखिए, इसमें जनरली हमें जानना है कि सेवा क्षेत्र जो है आर्थिक विकास का एक प्रमुख क्षेत्र माना जाता है और यह रोजगार उपलब्ध कराने में किस प्रकार सहायक है। लेकिन चैप्टर जब हम स्टार्ट कर रहे हैं तो सबसे पहले हम आपको बताएँगे रोजगार के कॉन्सेप्ट के बारे में, रोजगार और सेवा में क्या संबंध होता है उसके बारे में। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली चीज कि रोजगार का मतलब क्या होता है और बेरोजगार का मतलब क्या होता है। तो देखो, देखिए ये सब चीज आपको पता है पहले से ही। जब रोजगार हमारे मन में बात आता है रोजगार, तो फिर उसका मतलब होता है कि अगर हम कोई काम में लगे हैं, कोई नौकरी कर रहे हैं या किसी भी प्रकार का काम कर रहे हैं जिससे हमें वेतन मिल रहा है, जिससे हमें पैसा, जिससे हमें इनकम हो रहा है, तो यानी हम रोजगार हैं। और फिर अगर हम कोई काम धंधा नहीं कर रहे हैं, फ्री में बैठे हुए हैं, कोई काम मिल ही नहीं रहा है, तो फिर बेरोजगार कहलाएंगे। लेकिन इसको टेक्निकली डिफाइन कैसे किया जाएगा, तो आइए आपको सिखाते हैं। तो देखिए, रोजगार का मतलब हुआ, रोजगार से हमारा अभिप्राय देश के मानव संसाधन को, यानी देश के सभी मनुष्यों को ऐसे कार्यों में लगाना है जिससे देश की उत्पादकता यानी हमारे कंट्री की प्रोडक्टिविटी बढ़ सके और फिर जनरल सामान्य जनमानस को यानी सामान्य मनुष्यों को उसकी न्यूनतम आवश्यकताएं रोटी, कपड़ा और मकान की प्राप्ति हो सके, यानी रोटी, कपड़ा और मकान जो न्यूनतम आवश्यकता है वो भी कम से कम उपलब्ध हो सके लोगों तक, तो फिर वैसे व्यक्ति को रोजगार माना जाएगा। आया समझ में? अब देखिए, हम बात करते हैं बेरोजगार की। तो यहां पे आपको समझना है कि वैसे लोग जो काम करने के योग्य हैं, काम करने के लायक हैं, लेकिन उन्हें उचित पारिश्रमिक पे काम नहीं मिल रहा है, तो फिर उसे बेरोजगार कहा जाएगा। हमारे देश में कुछ ऐसे भी लोग हैं जो अपने इच्छा से कार्य करना नहीं चाहते, तो फिर उसे बेरोजगार कहना, कहा जाना उचित नहीं है। तो देखिए, उसी चीज को यहां लिखा गया है, वैसे लोग जो काम करने के लायक होते हैं लेकिन उचित पारिश्रमिक पे उन्हें काम नहीं मिलता, तो फिर उन्हें बेरोजगार कहा जाता है। देश के ऐसे लोग जो स्वेच्छा से काम करना नहीं चाहते, उन्हें बेरोजगार कहा जाना उचित नहीं है। आगे समझ में? अब आइए हम आपको बताते हैं रोजगार और सेवा में क्या संबंध है। आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसको दूसरे शब्द में पूछता है कि रोजगार और सेवा एक दूसरे के पूरक हैं कैसे, तो आइए इस चीज को समझाते हैं। तो देखिए, रोजगार और सेवा में क्या संबंध है इसको समझाते हैं हम।
तो सोचिए, जब किसी व्यक्ति को रोजगार मिलता है तो फिर वह अपने श्रम यानी अपने मेहनत और अपने शिक्षा के आधार पे, कहने का मतलब या तो वो शारीरिक रूप से वर्क करेगा या मानसिक रूप से वर्क करेगा, तो वो अपने श्रम और शिक्षा के आधार पर अपने जीविकोपार्जन के लिए, अपना रोजी रोटी चलाने के लिए धन एकत्र करता है। और फिर उस धन को, मतलब जो उसके पास अधिक धन एकत्रित हो जाता है, उस धन को जब वो पूंजी के रूप में व्यवहार करता है, जब उसे मतलब पूंजी के रूप में उत्पादन के किसी दूसरे क्षेत्र में इन्वेस्ट करता है, तो वहां से सेवा क्षेत्र उत्पन्न होता है। और फिर जब सेवा क्षेत्र उत्पन्न होगा तो सेवा क्षेत्र से बहुत से लोगों को रोजगार प्राप्त होगा। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि जब किसी व्यक्ति को रोजगार मिला तो रोजगार मिलने के बाद वह सेवा क्षेत्र की उत्पत्ति किया और फिर उस सेवा क्षेत्र से रोजगार का मतलब रोजगार उत्पन्न हुआ और फिर उस रोजगार से सेवा क्षेत्र की उत्पत्ति होगा। तो कहने का मतलब यह है कि यह साइकिल जो है ऐसे चलते रहता है, यह चक्र ऐसे ही चलते रहता है, यानी रोजगार से सेवा, सेवा से रोजगार। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि रोजगार और सेवा दोनों में समानुपाती, यानी दोनों में प्रोपोर्शनल रिलेशन होता है। कहने का मतलब जब रोजगार क्षेत्र, रोजगार में वृद्धि आप करोगे तो फिर सेवा क्षेत्र का भी विस्तार डेफिनेटली होगा ही। अब देखिए, आपको एक एग्जांपल से समझाते हैं। जैसे मान लीजिए कि कोई व्यक्ति को रोजगार मिला, वह अपने श्रम के आधार पे जीविकोपार्जन के लिए धन एकत्रित करने लगा, पैसा अर्न करने लगा और जब जो मतलब वो सेविंग करना भी स्टार्ट कर दिया। सोचिए कि एवरी मंथ कोई व्यक्ति बीस हजार रुपये एक महीना में सेव कर रहा है और फिर हुआ क्या कि दस महीने में दो लाख रुपए सेव किया, बीस महीने में चार लाख रुपए सेव किए, यानी वह मात्र दो साल भी नहीं हुआ चार लाख रुपए सेव कर ले। और फिर करेगा क्या कि वह जो पैसा सेव किया है उस पैसे को किसी दूसरे क्षेत्र में इन्वेस्ट करेगा। जैसे मान लीजिए कि उस चार लाख रुपए का कोई ऑटो खरीद लिया और फिर उस ऑटो को किसी दूसरे व्यक्ति को दे दिया कि आप इसे चलाइए। तो देखिए, मतलब वो तो रोजगार कर ही रहा है और वहां से जो उसको धन एकत्रित किया उस धन को दूसरे क्षेत्र में इन्वेस्ट कर दिया और फिर मतलब सेवा क्षेत्र उससे उत्पन्न हो गया और फिर उस सेवा क्षेत्र में एक दूसरे व्यक्ति को जब जो ऑटो चलाएगा ड्राइवर, उसको वहां रोजगार मिला। अगर वह ड्राइवर भी धन एकत्रित करके अगर किसी दूसरे क्षेत्र में इन्वेस्ट करेगा तो वहां से भी सेवा क्षेत्र उत्पन्न होगा और वहां भी कुछ लोगों को रोजगार मिलेगा। तो इस तरह से यह चक्र जो है चलते रहता। तो अतः हम कह सकते हैं कि रोजगार और सेवा ये दोनों एक दूसरे के पूरक हैं, कंप्लीमेंट्री है, यानी मतलब एक के बिना दूसरा, एक से दूसरा पूरा होता है। ठीक है, अब देखिए इसको आ, कि, किस प्रकार हम लिख सकते हैं। हम लिखेंगे कि जब कोई व्यक्ति अपने परिश्रम और शिक्षा के आधार पर जीविकोपार्जन के लिए धन एकत्रित करता है और उस एकत्रित धन को जब वह पूंजी के रूप में व्यवहार करता है, अर्थात उसे उत्पादन के क्षेत्र में निवेश करता है, तो उससे सेवा क्षेत्र उत्पन्न होता है। अतः रोजगार और सेवा दोनों में कैसा रिलेशन है? समानुपाती यानी प्रोपोर्शनल रिलेशन है। इसका मतलब यह हुआ कि रोजगार में वृद्धि करने से सेवा क्षेत्र का भी विस्तार होता है। इस प्रकार यह कहा जा सकता है कि रोजगार और सेवा दोनों एक दूसरे के पूरक है। आगे बात समझ में? तो आ, मतलब हम आपको समझाए रोजगार और सेवा में क्या संबंध है, ये एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब आइए इसके बाद हम आपको समझाते हैं सेवा क्षेत्र के भाग को, सेवा क्षेत्र के को कितने भागों में बांटा जा सकता है। तो आइए अब आपको समझाते हैं सेवा क्षेत्र के भाग को। तो देखिए सेवा क्षेत्र को हम दो भागों में बांट सकते हैं, जिसमें सबसे पहला है सरकारी सेवा और दूसरा है गैर सरकारी सेवा, यानी गवर्नमेंट सर्विस और फिर नॉन गवर्नमेंट सर्विस। तो इस दोनों को समझना। तो देखिए सरकारी सेवा का मतलब क्या होगा कि जब हमारी देश की सरकार, जिसको हम सेंट्रल गवर्नमेंट बोलते हैं, या हमारी राज्य की सरकार यानी स्टेट गवर्नमेंट, मतलब दोनों में से कोई भी सरकार जब लोगों से मासिक, मतलब जब लोगों से कार्य लेती है, काम लेती है और उस काम के बदले लोगों को मासिक वेतन देती है, तो फिर ऐसी सेवा को सरकारी सेवा कहा जाता है। जैसे एग्जाम्पल की अगर बात किया जाए तो सैन्य सेवा, ये सरकारी सेवा का उदाहरण, because ये पूरी तरीके से सरकारी है। सैनिक जो हमारे देश में कार्य कर रहे हैं वो सरकारी सेवा के अंतर्गत, यानी या तो दे, मतलब उसे देश की सरकार या राज्य की सरकार द्वारा वेतन दिया जाता है। फिर रेल सेवा, यह भी पूर्णतः सरकारी है भी। फिर वित्त सेवा की बात किया जाए तो यह भी सरकारी सेवा का उदाहरण है। शिक्षा सेवा जो है ये सरकारी और गैर सरकारी दोनों हो सकता है, बिकॉज सरकारी स्कूल, सरकारी कॉलेज और प्राइवेट स्कूल, प्राइवेट कॉलेज भी होता है। तो देखिए सरकारी सेवा में हम शिक्षा सेवा को भी शामिल करते हैं, यानी आ, सरकार के द्वारा शिक्षा के क्षेत्र में भी लोगों से कार्य लेकर और उन्हें मासिक वेतन दिया जाता है। स्वास्थ्य सेवा भी सरकारी सेवा के एग्जाम्पल में शामिल किया जा सकता है। सरकारी बैंक वगैरह भी होते हैं, सरकारी बसें, सरकारी मतलब यातायात सेवा भी सरकारी सेवा में हम शामिल कर सकते हैं। और फिर दूरसंचार सेवा, जिसमें हम हमें पता ही है कि डाकघर वगैरह सरकारी होता है, ठीक है। तो इस प्रकार एक कम्युनिकेशन जो सर्विसेज है ये भी सरकारी हो सकता है। तो ये सारे जो है सरकारी सेवा के यानी गवर्नमेंट सर्विस के एग्जाम्पल हैं। अब आइए हम आपको बताते हैं गैर सरकारी सेवा के बारे में। तो देखिए जब सरकार क्या करे कि अपने द्वारा ही संचालित कार्यक्रमों को, सरकार के द्वारा ही चलाया गया कोई प्रोग्राम है और उस प्रोग्राम को, उस कार्यक्रम को किसी नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन की मदद से, यानी किसी गैर सरकारी संस्थाओं के माध्यम से उस कार्य को लोगों तक पहुंचा रही है, अर्थात लोग स्वयं, मतलब दूसरे शब्द में हम ऐसे भी कह सकते हैं कि लोग स्वयं अपने प्रयास से, मतलब खुद के एफर्ट से ऐसी सेवाओं का सृजन करके और उससे लाभान्वित हो रहे हैं, तो फिर उसको हम कहेंगे गैर सरकारी सेवा। जैसे शिक्षा सेवा, ये गैर सरकारी सेवा भी है क्योंकि प्राइवेट स्कूल वगैरह भी होता है। स्वास्थ्य सेवा प्राइवेट हॉस्पिटल वगैरह भी होता है। बैंकिंग, कुछ बैंक ऐसे भी है जो प्राइवेट सेक्टर के हैं। दूरसंचार सेवा, इसमें हमें पता है कि कुरियर सेवा या बहुत सारे प्रकार का कम्युनिकेशन का कार्य है, जो प्राइवेट सेक्टर से किया जाता है, यातायात सेवा यानी बसें, ऑटो या बहुत सारे गाड़ियाँ हैं जो प्राइवेट होती है और उसे चलाया जाता है। और फिर इसके बाद मॉल सेवा, यानी हम देखते हैं कि मॉल वगैरह जो होता है, मार्ट वगैरह, जहाँ वस्तुओं की खरीदारी हम लोग करते हैं, तो वो भी जनरली प्राइवेट ही होता है, यानी गैर सरकारी सेवा के अंतर्गत इसको भी हम लोग शामिल करते हैं। तो अभी हम आपको बताएँ सेवा क्षेत्र के दो प्रमुख भागों को। अब आइए आपको समझाते हैं आर्थिक विकास के प्रमुख कौन-कौन से क्षेत्र हैं। अब देखिए, आर्थिक विकास के क्षेत्र की बात करेंगे तो आर्थिक विकास के तीन प्रमुख क्षेत्र होते हैं, जिसमें सेवा क्षेत्र भी शामिल है। तो इसमें सबसे पहला क्षेत्र हमारा, जिसे प्राथमिक क्षेत्र कहते हैं, इसे कृषि क्षेत्र के नाम से भी जाना जाता है। और दूसरा है द्वितीयक क्षेत्र, जिसे औद्योगिक क्षेत्र भी कहा जाता है। तीसरा है तृतीयक क्षेत्र, जिसे सेवा क्षेत्र के नाम से भी जाना जाता है। देखिए, प्राथमिक क्षेत्र जो है, इसमें कृषि और कृषि से संबंधित क्रियाकलापों को शामिल करते हैं, जिसमें खेतीबाड़ी, पशुपालन, मुर्गी पालन, मत्स्य पालन और वानिकी जैसे कार्यों को शामिल किया जाता है। फिर इसके बाद द्वितीयक क्षेत्र की बात किया जाए तो द्वितीयक क्षेत्र में सामान्यतः निर्माण कार्य, वस्तुओं के निर्माण से संबंधित कार्यों को शामिल किया जाता है। इसमें तरह तरह के उद्योगों और कल कारखानों को शामिल किया जाता है। और तृतीयक क्षेत्र की बात किया जाए तो इसे सेवा क्षेत्र के नाम से जाना जाता है, क्योंकि इसलिए इसमें सेवा से, सॉरी शिक्षा सेवा, स्वास्थ्य सेवा, परिवहन सेवा, संचार सेवा, बैंकिंग सेवा, बीमा सेवा, व्यापार और वाणिज्य जैसी क्रियाओं को सेवा क्षेत्र यानी तृतीय क्षेत्र में हम शामिल करते हैं। तो इस प्रकार ये अर्थव्यवस्था के तीन क्षेत्र हैं और इसे हम पहले चैप्टर में भी आपको पढ़ा चुके हैं और वहां और डीप में बताया गया है। अब देखिए, हम बात करते हैं कि इन क्षेत्रों में किन क्षेत्रों में कितने कितने रोजगार जो है लोगों को मिल पाया है। तो देखिए, प्राथमिक क्षेत्र से रोजगार की उपलब्धता लगभग 49 यानी आधा है, लगभग 49 परसेंट। वहीं द्वितीय क्षेत्र से 24 परसेंट लोगों को रोजगार मिला है और तृतीय क्षेत्र से 27 परसेंट लोगों को रोजगार मिलता है। अब जीडीपी में योगदान की बात करें तो प्राथमिक क्षेत्र से जीडीपी में यानी भारत के नेशनल इनकम में, राष्ट्रीय आय में बहुत कम कंट्रीब्यूशन है, मात्र 14 परसेंट ही योगदान है। वहीं द्वितीय क्षेत्र का जीडीपी में योगदान 26 यानी 26 परसेंट है और तृतीय क्षेत्र का जीडीपी में योगदान 60 परसेंट है, यानी सबसे अधिक। और चूंकि यहाँ बहुत मतलब ज्यादा बहुत अधिक लोग भी यहाँ से जुड़े हुए नहीं है, लेकिन इसके बावजूद भी यह 60 परसेंट नेशनल इनकम का अकेले कंट्रीब्यूट करता है। और यही कारण है कि आज सेवा क्षेत्र के विकास में मतलब सर्विस सेक्टर के डेवलपमेंट में अधिक ध्यान केंद्रित किया जा रहा है। तो इस वीडियो में हम इतना ही रहने देंगे और अगले वीडियो में हम आपको समझाएंगे दैट गैर सरकारी और सरकारी कुछ संस्थाएं हैं जो आ, मतलब सेवा क्षेत्र क्रिएट करने में सहायक हो रही है। तो हम समझेंगे कि किस प्रकार सरकारी और गैर सरकारी प्रयास की सहायता से सेवा क्षेत्र दिन प्रतिदिन डेवलप होते जा रहा है।